नमस्कार दोस्तों, subhashkibaat में आपका स्वागत है। हम आज भारतीय राजनीति में एक नए युग का शुभारंभ, इसको लेकर बात करेंगे। आपने विष्णु का वामन अवतार सुना होगा, किंतु यहाँ विष्णु का सीएम अवतार देखने को मिल रहा है। हम बात कर रहे हैं छत्तीसगढ़ की। विष्णुदेव साय जनजाति समुदाय से आते हैं। उनका किसी राज्य का मुख्यमंत्री बनना भारतीय राजनीति के एक नए युग का शुभारंभ है। मुझे रामधारी सिंह दिनकर की कविता जो है, एक पूरा संग्रह है रश्मि रथी में, कर्ण की व्यथा का वर्णन करते हुए वे लिखते हैं कि कौन जन्म लेता, कौन जन्म लेता किस कुल में, आकस्मिक ही है यह बात, छोटे कुल पर किंतु यहां होते तब भी कितने आघात, हाय जाति छोटी है तो फिर सभी हमारे गुण छोटे, जाति बड़ी तो बड़े बने, वे रहे लाख चाहे खोटे। हम अगर अपने देश की जो राजनीति है, भारतीय राजनीति में नहीं बल्कि कहें कि विश्व राजनीति में यह बौद्धिक दंभ हमेशा से रहा है कि दलित, आदिवासी या हाशिए पे ठहरे हुए वर्ग से आने वाला व्यक्ति बौद्धिक रूप से संपन्न नहीं होता और राजनीति में बड़े पद के लायक नहीं होता। ये बात हम कई बार अपने दोस्तों के बीच भी सुनते हैं कि जो आरक्षित वर्ग से आता है तो उसको अच्छा डॉक्टर नहीं मानते, उनको लगता है कि ये आरक्षण के कारण सिलेक्ट हुआ है, उसको अच्छा अफसर नहीं मानते। तो हम देखते हैं कि समाज में अभी भी बहुत सारे लोगों के मन में इस तरह की कुंठाएं हैं, या कहना चाहिए कि वो एक तरह का परसेप्शन है। यही कारण है कि एक लंबे समय तक मुख्यमंत्री जैसे महत्वपूर्ण पद पर सवर्णों का ही कब्जा रहा। राजनीति में यह धारणा इतनी पत्थर मजबूत हो गई है कि सवर्णों के अलावा कोई दूसरा गोया बड़े पद की राजनीति कर ही नहीं सकता। उसकी छोटी जाति या आदिवासी होना ही उसकी राजनीतिक अयोग्यता हो जाती है। अपवाद को छोड़ दिया जाए तो भारतीय राजनीति में आदिवासी के लिए आदिवासी राज्य में भी मुख्यमंत्री का पद दुर्लभ रहा है। आदिवासी की विनम्रता को ही उसकी राजनीतिक और प्रशासनिक दुर्बलता मान ली जाती थी। आदिवासी व्यक्ति के स्वभाव की सरलता को राजनीति में दुर्बलता माना जाता रहा है। स्वभाव की सरलता को यह मानकर चलते थे कि वे निर्णय लेने में सक्षम नहीं होते, प्रशासनिक क्षमता नहीं होती, शासन चलाने का कौशल नहीं होता, राजनीतिक कुटल, कुटिलता को राजनीतिक चतुराई और कुशलता मान, मानने का चलन बहुत पुराना रहा है। जबकि होता यह है कि आदिवासी नेता अपने स्वभाव की सरलता और विनम्रता के चलते राजनीति और शासन प्रशासन के में सभी को साथ लेकर चलने में विश्वास करता है। जनता के प्रति उसके भीतर जिम्मेदारी का एहसास बाकी लोगों से ज़्यादा होता है और इस वर्ग से जो आता है, इसलिए वह आदिवासियों के दुख दर्द को न केवल भली भांति समझता है, बल्कि उसे दूर करने के लिए उसके भीतर बड़ी सोच और कारगर कारगर योजनाएं भी होती हैं। आदिवासी नेता जमीन से जुड़ा होता है, आदिवासियों के हित में क्या निर्णय लिए जा सकते हैं और वह लोगों की अपेक्षा बहुत अच्छे से इस बात को समझता है, क्योंकि उसको उसका ये भोगा हुआ यथार्थ है, वो उस धरातल पर रहता है जहाँ से ये समस्याएं उसको दिखती हैं। आदिवासियों के हित में बनने वाली योजनाओं में वह अफसरों के भरोसे नहीं रहता और उन योजनाओं में उचित दखल देकर उन्हें ज़्यादा कारगर और सामाजिक हित में असरदार बना सकता है। आदिवासी व्यक्ति ज़्यादा धैर्यवान और लगनशील होते हैं। ऐसे वर्ग से आने वाला राजनीतिक अपनी गहरी संवेदनशीलता के चलते लेट लतीफ़ी के लिए बदनाम प्रशासनिक मशीनरी की संवेदनहीनता को जल्दी दूर कर सकता है। इस बात में तो कोई दो मत नहीं हो सकता और ना कोई तर्क की गुंजाइश है कि आदिवासी वर्ग से आया हुआ राजनीतिक इस तरह का महत्वाकांक्षी नहीं होता कि वह आगे बढ़ने के लिए अपने ही वर्ग और अपने ही राज्य का अहित करता हुआ आगे बढ़ता जाए। वह अपने आदिवासी वर्ग का अहित कभी नहीं सोच पाएगा। उसकी प्राथमिकता में हमेशा आदिवासी ही रहेंगे, लेकिन अपनी संवेदनशीलता के चलते यह निश्चित है कि वह पूरे समाज, पूरे राज्य के लिए गंभीर रूप से दायित्व बोध से भरा रहता है और अपने परंपरागत श्रमशील संस्कार के चलते पूरे राज्य के हित के लिए वह अपने संपूर्ण कौशल और श्रम का उपयोग करेगा। भाजपा ने यह प्रयोग चाहे जिस मंशा से किया हो, लेकिन एक आदिवासी पे भरोसा करके उन्होंने पूरे आदिवासी समाज की संवेदनशीलता, श्रम और उसके सामाजिक संस्कारों पर भरोसा किया है। अब छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री के सामने यह चुनौती है कि वह इस भरोसे को कितनी दूर और देर तक संभाले रखते हैं। प्रश्न उनकी समझ, श्रम और संवेदनशीलता का नहीं, बल्कि रा, राजनीति में प्रवेश कर गई उस गुटबाजी और कुटिलता का भी है, जिसके चलते उनके सामने राजनीतिक चुनौतियां ज़्यादा बढ़ी रहेंगी। जिनकी राजनीतिक महत्वाकांक्षाओं और इच्छाओं पर कुठाराघात हुआ है, वे ऊपर से चाहे प्रकट ना करें, लेकिन भीतर से आहत हुए होंगे और किसी न किसी तरह मुख्यमंत्री को नीचा दिखाने या असफल प्रमाणित करने के अवसर वो छोड़ेंगे नहीं, या अवसर जुटाने या पैदा करने में लग जाएंगे। इसीलिए छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय के सामने चुनौतियां बड़ी हैं। उनकी असफलताओं की कामना करने वालों को हताशा हताश करके मुख्यमंत्री को सफलता की एक लंबी दूरी कायम करना है और ऐसी अनेक लड़ाइयां भी जीतनी होंगी।
भारतीय राजनीतिक पार्टियों ने राजनीतिक संतुलन और दूसरे बड़ी महत्वाकांक्षी जो नेता हैं उनका कद कम करने के लिए इस तरह का निर्णय संभवतः लिया हो, लेकिन परोक्ष रूप से यह आदिवासियों पर बड़ा भरोसा ही नहीं बल्कि उनकी योग्यता की स्वीकार्यता है। किन्हीं भी राजनीतिक कारणों से लिया गया यह निर्णय भारतीय राजनीति में एक नए शुभारंभ की तरह देखा जाना चाहिए। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय के लिए यह एक बड़ा अवसर है, जब उन्हें अपनी पार्टी के भरोसे पे पूरा उतर के दिखाना है। और यह चुनौती भी है कि आदिवासी अपनी निष्ठा, श्रम और ईमानदारी के लिए ख्यात है। इस प्रसिद्धि और प्रतिष्ठा की रक्षा करते हुए इसे कायम रखना अब उनकी व्यक्तिगत प्रतिष्ठा और उनके वर्ग की प्रतिष्ठा एक दूसरे से जुड़ी हुई है और इसी के साथ उन्हें पूरे राज्य के भरोसे को भी पूरा करना। इस समय छत्तीसगढ़ राज्य उन्हें उम्मीद के साथ देख रहा है। राज्य ही नहीं बल्कि राजनीति का संसार भी उन्हें उम्मीद और संशय से देख रहा है। आगे आने वाले समय में मुख्यमंत्री असंख्य उम्मीद और आकांक्षाओं की निगाहों के बीच से चलने वाले हैं। इस समय की सफलता पर ही उनकी खुद की सफलता और राज्य की सफलता और समृद्धि निर्भर करती है। ये बात इसलिए मैं कह रहा हूं, रेखांकित कर रहा हूं कि हम देखते हैं कि आदिवासी क्षेत्र में जब कोई नेता उभरता है तो उसके पीछे कुछ ऐसी जाति या ऐसे कुछ लोग होते हैं जो वहां के व्यवसायी होते हैं, ठेकेदार होते हैं और फाइनेंसर किस्म के लोग होते हैं, जो एक आदिवासी नेता के पीछे खड़े दिखते हैं और अप्रत्यक्ष रूप से सत्ता का संचालन वो करते हैं। तो जो भी आदिवासी नेतृत्व सामने आ रहा है, चाहे विष्णुदेव साय हों, चाहे बाकी कोई भी आदिवासी नेतृत्व हो, उसको देखना पड़ेगा कि उसकी कमान दूसरों के हाथ में ना हो, वही लोग ना हो जो चिरौंजी और जो महंगी वनोपज के बदले लोगों को नमक देकर ठगते रहें, वही ठगी चेहरे जो हैं वो पीछे दिखाई छाया पुरुष की तरह ना दें। ये भी एक बड़ी चुनौती है। हम देखेंगे कि छत्तीसगढ़ में भाजपा ने जो विष्णुदेव साय या न कहें कि एक आदिवासी वर्ग के ऊपर जो भरोसा किया है, ये भरोसा चूंकि एक इतिहास में दर्ज होने वाला है, ऐसा कम होता है कि किसी राज्य में जहां पर कि केवल 32% आबादी आदिवासी है, वहां पर एक आदिवासी को जो बिना जोड़ तोड़ के पार्टी का निष्ठावान कार्यकर्ता उसको मुख्यमंत्री बनाया गया है, विष्णुदेव साय निश्चित रूप से इस पे खरे उतरेंगे। उन्हें मंत्रिमंडल की बैठक भी ले ली है और जो मोदी एजेंडा है या मोदी की गारंटी है उसको क्रियान्वित करने की दिशा में भी वो लग गए हैं, पर उनके सामने कदम कदम पर चुनौती होंगी। इसलिए हमको लगता है कि ये चुनौती जो है भारतीय राजनीति में एक नए युग के शुभारंभ के रूप में भी होगी और एक चुनौती के रूप में भी होगी। तो हमको ये देखना होगा कि आने वाले दिनों में विष्णुदेव साय और उनकी टीम में जो लोग हैं वो ये साबित करके दिखाएंगे कि वो किसी से कमतर नहीं है। नमस्कार।